तो आज हम देखेंगे हमें 21st April के दा हिंदू में क्या क्या हमें पढ़ना है चलिए देखते हैं देखो यहां पे अप देख रहे हो यहां पे लिखा है देव भूमी उत्राखन तो in derviu में मौक इंटरव्यू में एक सब्स्राखो भी गया था आपको जानना है कि अगर पूश ले कि उत्रखंड के चार्द हम किसे कहते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए ये मनोत्री, गंगोत्री केदारनाथ और बद्रीनाथ ठीक है? आगे बढ़ता है एडिटोरियल वाले पेज में हम आ चुके हैं तो इसमें हमारे ये एक इनपर्टेंट है a new adjective fight against tuberculosis मतलब TB के खिलाफ यहाँ पर बायद कि जा रिए कि fight against TB tuberculosis तो यहाँ पर गहा जा रहा है at one world TB summit मतलब जो one world TB summit हुआ अभी वो कहां पर हुआ है ये याद रखना है exam में पूच सकते हैं तो one world जो TB Summit हुआ है वो वराण सी उत्तर प्रदेश में हुआ तो अगर कॉस्चिन आए वर्ड टीबी समिट कहा हुआ तो वो वराण सी उत्तर प्रदेश में हुआ ठीक है और कब हुआ मार्च 24 को हुआ है प्राइमिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने क्या किया है यहां पर फ्रेश अनजी टू ग्लोबल ट्यूबर क्लॉसिस एलिमिनेशन रिस्पॉंस और रिट्रिटेट इंडियास कमिट्मेंट तू स्पियर हेट इस अफर्ट तो मतलब किस तरीके से एलिमिनेट करनी के बात की जा र रखा है ठीक है इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे लेसंस फ्रम कोवी नाइनटीन रिस्पॉंस तो क्या लेसंस लेने की जरूरत है जो कोवीड नाइनटीन में हुआ था तो उससे तो इसमें तहां जा रहा है जो कोवीड नाइनटीन पैंडामिक प्रवाइड आस तो किस तरीके से डील किया जा रहा है और अभी भी पूर तरीके से खतम नहीं हुआ है तो क्या कितने चालेंज़ रहे हैं कंट्रीज वर एबल तो कांटर कोवीड नाइनटीन बाइज बाइड आपन इनेट हूमन स्पिरिट तो एडॉप्ट क्या करके लर्न एक्पेरिमें इसके साथ ही साथ ये भी कहा जा रहा है तो किस तरीके से यह कहा जा रहा है कि अगर हम कोवीड नाइनटीन के खिलाफ इतने अच्छे से लड़ सकते हैं तो हम टीवी को भी अलमिनेट कर सकते हैं अब देखो ये सारी चीज़े तो ऐसे बाते थी ठीक है यहाँ पर जो जो चीज़े हमें जाननी है वहाँ पर मैं स्टार बना देती हूं जो इंपॉर्ट है तो वह टीवी संट कहा हुई यह हमने जान लिया अब यहाँ पर बताया जा रहा है कुछ शीज़ें वो इंडिया जना टीबी अलिमिनेशन प्रोग्राम और एंटी इप प्रेविसली ओन एज रिवाइज नेचनल टीबर प्लाउसर कंट्रोल प्रोग्राम यह जानने लाइक है यहाँ पर ठीक है तो इंडिया ने जिगनिफिकेंट प्रोग्रेस किया है कि कैसे वो एंड करे has introduced several measures to find, notify and treat TB cases with case notification rising from 15.6 lakh in 2014 to over 24 lakh in 2022 तो किस तरीके से बढ़ा, कैसे एक challenge बना हुआ है उस पर बात की जा रहे हैं यहाँ पर, ठीक है? हम यहाँ पर देखो, the recent national TB prevalence prevalence survey in India, उसमें क्या पाया गया? कि 64% जो people है, जो infected है TB से, did not seek care मतलब वो अच्छे से care नहीं ले रहे हैं अपनी As a result, national level estimate suggests that for every person notified with TB they miss detecting almost two more cases मतलब यह कहा जा रहा है, कि जो estimate निकला है उसके बावजोद भी मतलब कितने जादा जो detect हो रहे हैं cases two more cases, मतलब बहुत जादा, almost उससे जादा ही cases यहाँ पे देखे जा रहे हैं मतलब, यहाँ पे आप देखो huge number है, यह 64% है, जो infected है TB से, ठीक है? यह होगे, आगे आगे यहाँ पे क्या लिखा है, innovation lies at core of anti-tuber classes, India can lead the way तो देखो, अब यह देखना है कि eliminate किस तरीके से किया जाता है, बहुत सारे measures लिए जा रहे है priorities TV vaccine trial, यहाँ पे हमें देखना है, तो जैसे, यहाँ हमारे, जो चीचे हमें जानने लाइक है, हम सिर्फ वही देखेंगे, यहाँ पे, यहाँ पे क्या कहा जा रहे है, first priorities की बात यहाँ पे की जा रहे है for any infectious disease, a vaccine is what makes elimination possible, तो किसी भी चीज़ को अगर हमें eliminate करना है, जड़ से उसे हटाना, जिसे कोई भी disease है, उसको हटाना हमें, eliminate करना है, सबसे पहरे हमारे important है, क्या है, vaccine, eliminate करने के लिए, तब ही elimination possible हो पाएगा we do have vaccine, calamite, urine, मतलब BCG vaccine हमारे पास है, TB के लिए, पर वो क्या कर रहा है, does not adequately protect adolescent and adult, who are at the high risk for developing and spreading TB, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, यह BCG vaccine तो है, पर यह बहुत ही अच्छे से, बहुत ही effective काम नहीं कर रही है, किन पे, adolescents पे, और adults पे, जिनको high risk है, ठीक है, एक चीज़ ओर है, while COVID-19 vaccine was developed within a year, we must prioritize and pick up the pace to find an effective vaccine, बहुत है कहा रहा है कि, जैसे हमने एक साल के अंदर COVID vaccine बना दिया था, याद ने इंडिया ने किस तरीके से COVID vaccine बना दिया, ऐसा कहा रहा है कि, इस तरीके से, जैसे उसको prioritize, उस समय बहुत सादा priority थी, क्योंकि बहुत जादा death हो रही थी, तो सब का ध्यान उसी पे था, तो बहुत ही जल्दी vaccine जैसे तयार कर दी गई, ऐसे कहा जा रहा है, कि TB के लिए भी करना जरूरी है, find an effective TB vaccine, TB vaccine भी ऐसी बनाई जाए, जो बहुत ही जादा effective हो, there are currently over 15 TB vaccine candidate in the pipeline, we must ensure that their clinical trial are prioritized to access that efficiency, efficacy in various community setting and the different, मतब trials किये जा रहे हैं, अब देखो किनका effective होता है, फिर approve किया जाएगा, फिर सब को लगेगा, और trial वगेरा घरकी देखेंगे कि वो कितना percent effective है, क्योंकि याद होगा आपको COVID कभी जैसे भारत और ये बना था, serum institute और ये सब जो बना था, तो उसका देखा जा रहा था कि जैसे को vaccine थी और ये COVID shield था, तो कौन सा कितना effective है, ये सारी चीज़े देख करके use किया गया था, तो same as इसके लिए भी बोला जा रहा है, अब यहाँ पर जा रहा है, कि अगर हमाएं पास ये global, sorry, G20 presidency है, तो हम global healthcare architecture, जो global healthcare architecture है, उसको हम क्या कर सकते है, इंडिया क्या कर सकती है, कि एक historic opportunity health के पास, वो build कर सकती है, global health architecture को, that create equitable access for all, तो ये क्या हो पाएगा, equitable access हो पाएगा सबके लिए, तो ये कहा जा रहा है, किस तरीके से मतलब इंडिया काम कर सकती है, और यहाँ पे एक चीज़ और कहा जा रहा है, TB should no longer to be leading infection disease killer globally in the 21st century and India can lead the way, मतलब vaccine मना के effective तरीके से use करके, इंडिया एक example भी set कर सकती है, ऐसा भी कहा जा रहा है इसमें, और यह सारी चीज़े इनके द्वारा कहीं गई है, यह formal chief scientist रहे चुकी है, WHO की, and currently I'm a Swaminathan Research Foundation में है, यह doctor, इनका नाम क्या है, Dr. Soumya, ठीक है, Swaminathan, ओके, अब next हम आ जाएंगे, next हम देखेंगे हमें और कांसा, पढ़ना है, हम यहाँ पर text and context वाले page पर आ चुके हैं, इसमें बात की जा रहे है, India's fighter jet conundra, मतलब India के fighter jet की यहाँ बात की जा रहे है, वो हम समरी जासा जो साइड में दिया रहता है, वो आपे देख लेंगे, इसमें कहा जा रहे है, अगे इस दा शानसंड, strength of 42 fighter squadron, IAF, today is at 31 squadron, तो हमारे अभी कितना है, IAF के पास 31 squadron है, The bulk of the, I have to erase the drawdown and ensure that the number doesn't fall below 29 squadron, rest on the 83 light combat aircraft, अब इस समें सबसे जादा importance जो है, वो LCA को दी जा रही है, light combat helicopter को, ठीक है, और उसमें भी कौन कौन सी है, माक 1A, LCA, light combat aircraft, माक 2 and MRFA, अब शांचन किया गया था किसके लिए, अंगे इस दा सांचन ओ 42, और अभी किस पे पहुँची है, 31st पे, India has an ambitious plan, lined up for acquisition of over 500 fighter jet, get a bulk of them to indigenously designed and manufactured, अब देखो, जो यहाँ पे लिखा है, indigenously designed and manufactured, यह क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि make in India initiative चला है, ठीक है, indigenously, मतलब स्पदेशी बनाने की बात, मतलब यही पर बिल्ड करने पे, जादा focus करा गया है, with the majority of them being for the IAF, however, these are at various stage of development and procurement, मतलब आभी development stage में है, यह भी यहाँ पर बताए गया, the light combat aircraft, which is falcrum of indigenous jet development program, original intent as a MiG-21 replacement, has seen a series of delay, and has now come back to track, मतलब जो light combat aircraft है, ठीक है, वो एक तरीके का replacement है, MiG-21 का, तो यह हमने देख लिया कि focus किस पर क्या जा रहा है, यह सारी चीज़े देख ली हमने, light combat aircraft और यह सक्के वारे में, हम पहले भी discuss कर चुके हैं, यह आपको याद होगा, science and tech वाले पर हम हमेशा देखते हैं, ठीक है, next हम देखेंगे, यहाँ पर SEO से related बात की जा रही है, संगाय कोपरेशन और अर्गनाइजेशन की, ठीक है, तो किस तरीके से SEO का, क्या, यहाँ पर देखो बात की जा रही है, 40% of global population है इसमें, ठीक है, 25% global GDP, 22% world total land area, SEO में है, अर्गनाइजेशन है, यह भी हम को जानने की जरूरत है, इसमें कौन-कौन से ब्लॉक है, यह सारी जीजबी यहाँ पर दिया गया है, देखो कितने members है, ब्लॉक कंपराइजस कौन-कौन है, यह देखो यहाँ पर 8 members है, यहाँ पर कौन-कौन से, चाइना है, इंडिया है, कजाखस्तान है, किरिगेस्तान है, रश्या है, पाकिस्तान, तजाखस्तान है, उजबेकिस्तान, अब देखो, यह यहाँ से important बन जाता है, क्योंकि आपने PYQs किये होंगे, या मौक आप कर रहे होंगे, तो आपने देखा होगा, कि इस तरीके से पूछता है, कि कौन मेंबर नहीं है, not a member करके दे देगा, तो वहाँ पे वो highlight, हमको ध्यान से देखना है, कि not यहाँ पे बोल रहा है, ठीक है, और कौन सा member है, तो हमको यह याद रखने की जरुरत है, कि चाइना है, इंडिया है, कजाखिस्तान, करिकिस्तान, रश्या, पाकिस्तान, तजाखिस्तान, और उजबेकिस्तान, तो यह eight members है, SCO के, ठीक है, तो यह हमको जानने की जरुरत है, और full form क्या है SCO का, अभी मैंने बोला था, संग्याई कोपरेशन, संग्याई कोपरेशन और अर्गनाईजेशन, तो यह सारी चीज़ है, यहाँ पर हमको, जाननी है, ठीक है, इंडिया है, और नाइस टू नॉलेज़ शेरिंग, वर्क्शॉप और स्यों मेंबर, on mitigating and impact of earthquake and flood, अर्थक्वेक और flood पर किस तरीके से काम किया जाए, वो इंडिया ने क्या किया है, और नाइस किया है, नॉलेज शेरिंग वर्क्शॉप इसके लिए, और यहाँ पर एक चीज़ और कही जा रही है, इसमिनिस्टर इडेटिफाइ, मिनिस्टर कोई है? ईडेटिफाइ, ने क्या किया है, सेॉर्टियों के लिए, ये प्रियोरिटी ओर देखो, जब भी कोई बढ़ता है तो दो चीज़ फोन करूई करता है, पहले स्चराटिंग आपुआ करनों स्लेबस और पिवाई, कि दो ही चीज़ है सोर्स आपकी आपको जिससे पता चल पाएगा कि किस तरीकिये के questions आते हैं तो आपको पहले तरीक में पूछता है कि कोई है कि उसमें member कौन है इंडिया इसका part है कि नहीं डिरेक्ट नहीं पूछता है इंडिया पाट ही कि नहीं और वो कौन कौन से है एक है confidence building effort in Asia पहला दूसरा collective responsibility approach expanding cooperation in communication and information sharing identification of priority areas and use newly developed technology in disaster resilience capacity building ठीक है तो यह चीज़े हैं जो five priorities area है तो यहां से आपको जो five priority area है यह हमारा important है और यह कितरे member है इसमें यह important है बाकी जो छूटा होगा वो हम short note में देख लेंगे ठीक है तो यह चीज़े यहां पर है अब यहां पर एक चीज़ और यह देखो दिया हुआ है faith in children vaccine has gone up in India says UNICEF अब कोई comment किया था वो पूल रहा था कि क्या इतना sufficient है तो देखो जो दा हिंदू में जितने भी important होते है वो हम कबर करते है अब क्या होता है कि कई बार अकर कोई भी चीज़ repeated रहती है तो उको 55 countries studied for popular perception of the importance of the vaccine for children तो कौन से है तीन ऐसे है China India Mexico कितने में से 55 countries में से 3 out of 55 countries में ऐसे है जन्होंने क्या किया है ठीक है तो इन्होंने क्या किया है कि एक उनका अपना study किया है popular perception का कि क्या importance है vaccine का children के लिए ठीक है showed improvement as per data collected by the vaccine confidence project जो कि London School of Hygiene and Tropical Medicine के दोड़ा किया गया है और पब्लिस्ट किया गया है किसके दोड़ा UNICEF के दोड़ा Thursday को उसके context में ये बात की गई है तो ये पहली वाली लाइन जो है ये हमारा थोड़ा सा important है ठीक है this is this is when vaccine confidence mark a decline in over third of this studies countries decline देखा गया है कहां कहां पर Republic of Korea पपुआ नियो गिनिया और घाना single Japan यहां पर decline देखा गया है वाक्सिन के में confidence की मतलब वाक्सिन confidence में decline देखी गई है यहां पर अब vaccine hesitancy एक word है तो क्या पता यह word use करके means में question बना सकते हैं वह vaccine hesitancy ठीक है vaccine hesitancy मतलब hesitate होते है तो उसी की बात की जा रही है अब वाक्सिन hesitancy की अब यहां पर कहा जा रहा है तो यहां पर कहा जा रहा है तो यहां पर कहा जा रहा है तो यहां पर कहा जा रहा है रिपोर्ट वाक्सिन hesitancy due to factor such as क्या क्या factor है misleading information and declining trust in vaccine efficacy मतलब कि जो एक mistrust हो गया है उसकी वज़े से decline देखने को मिल रहा है उसकी if you say NCE or if you get C's की वज़े से देखने को मिल रहा है UNICEF India today release the agency global flagship report कौन सी रिपोर्ट निकाल है the state of world children 2023 इसमें क्या कहा गया for every child vaccination मतलब नाम रखा है for every child vaccination किसके द्वार निकाल के कर इस तरह का question आएगा तो हमको वहां सीधे सीधे जान जाना है UNICEF की बात की जा रही है UNICEF India okay childhood immunization के लिए किया गया है तो यह यहाद रखना है यहाद आपर यहाद आजरह है the decline in vaccine confidence globally come amid the largest sustained black slate in childhood immunization in 30 year filled by COVID-19 pandemic अच्छा आपको यह यहाद हो कर जब COVID-19 pandemic था तो उस समें भी बात की गई थी children के लिए vaccine की और वहाँ पे बहुत जादा importance रखी गई ठीक है children के लिए the pandemic interrupt childhood vaccination almost every year especially due to intense demand on the health system diversion तो यह देखो वही सेम बात की जारी COVID-19 vaccination health worker storage and stay at home measure the report said a total of 67 million children missed out on vaccination between 2019 and 2021 with vaccination coverage level decreased हो गया है ठीक है 112 country में mistrust और इन सब चीजों की वज़े से यह हुआ है ठीक है तो यह भी चीज़े थी यहाँ पर ओके almost हाँ अब यहाँ पर देखो यह भी important है Buddha's teaching can solve most contemporary global problem ऐसा कौन कह रहा है Prime Minister Narendra Modi तो यहाँ पर देखो क्या कहा जा रहा है okay यहाँ पर देखते है Prime Minister Narendra Modi on Thursday say that the world was facing क्या face कर रहा है वो बहुत सारे challenges ऐसे कि most challenging time of century due to war, economic crisis, terrorism, climate change तो war की वज़े से, economic crisis की वज़े से, terrorism की वज़े से, climate change की वज़े से word जो है वो बहुत सारे challenges face कर रहा है video लंबी हो रही है उसके लिए sorry and all these contemporary global challenges can be addressed through teaching of Buddha तो यह कह रहे हैं इससारे चीजशे जो है globally global जो challenge है उसको क्या किया जा सकता है deal किया जा सकता है, address किया जा सकता है अगर हम बुद्ध की जो teaching है उसको हम देखते हैं और जो बहुत सारे solution बता है उसको हम focus करते हैं तो हम इसCो deal कर सकते Inaugrating, यह सबसे ज़्यादा important line है हमारी Inaugrating the first global Buddhist summit यह line याद रखने है, first global Buddhist summit हुई है इंडिया में ठीक है और यहाँ पे सबसे ज़्यादा तो यह याद रखना कि first हुई है अभी नहीं हुई है, first पहली बार हो रही है global Buddhist summit, ठीक है Mr. Modi said, Buddha preached abandoning war, defeat and victory over eternal peace तो क्या क्या सिखा है Buddha ने, इसके वज़े से हम अपनी जो अभी current situation है उससे हम कैसे लड़ सकते हैं, या उनके teaching से हम कैसे सीख सकते हैं A better and stable world could be achieved only by considering the nation dealing with the sacrifice of the resources It is the need of our, that priority of every person अभी यहाँ भी क्या कहा जा रहा है, priority की बात की है, every person nation should be the interest of the world की nation के बारे में सोचना, interest होना चाहिए, मतलब nation के बारे, nation को ठीक है, first priority पर रखना चाहिए, priority of every person and the nation should be the interest of the world की हर एक इंसान की और nation की जो interest है, जो हम में रखते हुए, चलने की जरूरत है path of Buddha is path of future क्या वो लगे है, path of Buddha is path of future and path of sustainability तो यह सारी चीचे हम answer writing में भी अपने लिख सकते हैं, ठीक है, path of Buddha जो है, path of future and the path of sustainability Had the word followed Buddha teaching, it would not have focused the problem of climate change गोल रहे हैं कि अगर Buddha की teaching को हम follow करते हैं, तो हम अभी जो face कर रहे हैं climate change को, वो हम ना face करते हैं ठीक है, the prime minister gave the example of missile life, इन्होंने example पी दिया है missile life का, ठीक है, missile life की बात की है अब यह बहुत जादे important है, हम कई बार discuss कर चुके है, life के बारे में ठीक है रिशोडिक बाइ इंडिया, which he said was influenced by inspiration of Buddha और उन्होंने बोला कि यह inspiration ले करके, जो Buddha की inspiration है उनसे influenced है, इन्फ्लूएंस्ट है missile life, ठीक है the inspiration behind India achieving the recent global landmark in a various sector was the Buddha, the prime minister added मुनने बोला कि किस तरीके से Buddha की teaching काम आ रही हो और चीज़े अठी हो रहे हैं और आगे बढ़ लें, ठीक है तो यह भी यहां पर है यह सारी शुचे हमने देखी हैं यहां पर तो हम सारा अभी almost discuss कर जूगे, अब यहां पर एक है SpaceX uncrewed starship explored shortly after liftoff SpaceX के बारे में हमने science and tech वाले में एक बार discuss already किया था तो इस starship the most powerful rocket है ever built explored during the first flight on the Thursday but Elon Musk congratulated his SpaceX team SpaceX का है आपको पता ही है ठीक है an exciting test of the spacecraft designed to send astronaut to moon, mars and beyond अब देखो सबसे सादा यहां पर यह वाली line यहां रखने के जरुत है ठीक है astronaut को भेजने के बाद की जारी मून पर ठीक है तो यहां पर बात की गई है और SpaceX said that with a test like this success comes from what we learn and today the test will help us improve start ship reliability as space exceeds to make life multi-planetary तो मतलब कुल मिलाके हमको यहां से यह जानना है start ship क्या है astronaut को भेजना जैसे moon पर, mass पर वहां सब भेजने की तयारी है एक तरीके से और यहां पर यह चीज़ और कही जारी है NASA has picked the start ship spacecraft to ferry astronaut to moon in late 2025 तो मतलब NASA ने क्या किया है एक तरीके से जो start ship spacecraft है उसके जरीए यह क्या करना चाहते है astronaut को moon तक भेजना चाहते है और ऐसा यह करने वाले है लेट 2025 तक अब mission known as इसको कहा जाएगा इस mission को Astromis 3rd ठीक है? Astromis 3rd Astromis 1st और 2nd के बारे में आपने पढ़ाओगा तो इसको Astromis 3rd क्याते है ठीक है वह बहुत जादा important है PT365 का science and tech वाला क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़े साल भर की cover हुई है तो अगर मेरे पास time रहेगा तो मैं उसका भी video बना दूंगी वह जादा पीच का शायद है नहीं फिर भी बनाना पड़ता है तो देखूंगी अगर हो पाएगा तो मैं upload कर दूंगे बना के तो वह 1 year का वह हो जाएगा और जब भी अगर किसी को अभी देना है 2024 में देना है 2 year के current affair कम से कम आपको required होते है for the first time since Apollo program entered in 1972 तो यह सब हमने देख लिया start ship consists of 164 foot tall spacecraft designed to carry crew and cargo that side a top a 23rd तो यह आपको इतना नहीं याद रखना कि कितने feet का है क्या है बस आपको यह याद रखना है कि astronaut के भेजने की बात की जा रही है और moon पे भेजने की बात इन्होंने करी है late 2025 तर तो यह साली चीज़े थी जो हमने हमको देखनी थी आज और हमने almost चीज़े cover कर ली है ठीक है और इसमें यह attention लेने की बात नहीं है कि कुछ छूटा तो नहीं क्योंकि वह चीज़ा repeat होती है जो बहुत जादे important चीज़े होती है वह बार-बार news में repeat होती है तो editorial में आ जाती है या फिर ऐसे news में करके आ जाती है तो हम वह उसको cover कर लेते हैं इसलिए जादा tension लेने के जरुरत नहीं है ठीक है क्योंकि देखो जो भी यह पूछ रहा है कि इतना sufficient है कि नहीं उसके लिए मैं बता देती हूं current affair ही नहीं 60-40 का ratio होता है 60% आपका static ही आता है और even 70 कह लो और 30 या 40% current का आता है तो अगर आप उसके लिए और paper 2 में ठीक है paper 2, paper 3rd years का जो है उसमें बहुत ज़रुत रहती है current affair की क्योंकि आपको उसको static dynamics mix करके लिखने की ज़रुरत होती है पर अगर बात की जाए prelims के लिए तो यह सारी चीज़े sufficient होती है साथी साथ pt365 निकालता है उसको करनी होती है और pyqs and mock यह बहुत ज़रुरी होता है ठीक है बाकी सब भगवान पर छोड़ देना है सब अच्छा ही होता है ठीक है तो thank you so much मिलती हूँ आपको मैं next video के साथ